Hello guys, welcome back to our channel intraday trade analysis. और यहाँ पर देखिए मैंने क्या कहा था आप लोगों को, अगर मार्केट यहाँ पर नेगेटिव ओपन होता है फिर से तो मार्केट यहाँ पर बाउंस बैक हो सकता है। और मार्केट बाउंस बैक देखिए कितनी हाई लेवल से हुआ है, 230 से लेकर 150 से लेकर 150 से लेकर 600 के आसपास मार्केट गया है, ठीक है। तो इसलिए मैंने कहा था मार्केट यहाँ पर बाउंस बैक हो सकता है, बट सेकंड मोमेंट नहीं बताई आप लोगों को। सेकंड मोमेंट क्या है, मार्केट साइडवेज भी जा सकता था और कैसे भी, या फिर ट्रेंडिंग भी हो सकता था यहाँ से, ठीक है। बट ट्रेंडिंग नहीं हुआ मार्केट यहाँ पर, ठीक है। तो अभी देखिए मार्केट यहाँ पर डाउन साइड आया, ठीक है। तो डाउन आया तो मार्केट फिर से 300 के आसपास वो फिर से मार्केट यहाँ पर लेके गया, ठीक है। तो मार्केट अभी इस रेंज के आसपास है, मार्केट 330 के आसपास है। और मार्केट अभी देखिए यहाँ पर हमारे को बाइंग की मूवमेंट और सेलिंग की मूवमेंट हमारे को देखनी है कब मिलेगी। देखिए यहाँ पर हमारे को जब मिलेगी मार्केट में, देखिए यहाँ पर जब 150 क्रॉस करेगा, जब इसका लो ब्रेक करेगा मार्केट, ठीक है, जो ये कैंडल है इसका लो ब्रेक करेगा तभी मार्केट यहाँ पर डाउन आएगा, ठीक है। तभी हम यहाँ पर सेल करेंगे और बाइंग की मूवमेंट देखेंगे तो इस रेंज के आसपास जब 550 की रेंज कल की अपनी वाली, ठीक है, तो 550 की रेंज जब निकलेगा तभी हम मार्केट यहाँ पर बाइंग के लिए जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर ज़्यादा <clears throat> क्योंकि कल है, क्योंकि वेनसडे, यहाँ पर प्रीमियम मार्केट यहाँ पर कम ज़्यादा हो सकता है, या फिर मार्केट यहाँ पर फिर से साइडवेज जा सकता है, या तो मार्केट अगर इस रेंज के आसपास ओपन होता है तो मार्केट फिर ऊपर निकल जाएगा, अगर डाउन साइड ओपन होता है तो फिर यहाँ पर थोड़ा सा एक ब्रेक लेगा और मार्केट यहाँ पर साइडवेज जाएगा, ठीक है। या तो मार्केट को अगर ट्रेंडिंग होना है तो फिर ऊपर ही होगा, फिर डाउन साइड ट्रेंडिंग नहीं बन सकता, ठीक है। ऊपर के साइड यहाँ पर 550 की रेंज देख लीजिए, यहाँ पर मार्केट ओपन होना चाहिए और मार्केट यहाँ पर 750 रेंज निकाल सकता है, ठीक है। अभी देखते हैं निफ्टी। तो अगर निफ्टी की बात करें तो निफ्टी देखिए यहाँ पर निफ्टी का जैसा बाउंस बैक हुआ है तो यहाँ पर देखिए ऐसे रेंज बनी है मार्केट की। और यहाँ पर मार्केट कब निकालेगा देखिए यहाँ पर 15,680 की रेंज इंपॉर्टेंट है अपने लिए, और ऊपर की साइड ये वाली 790 की रेंज, ठीक है। इन दोनों को जब यहाँ मार्केट इस रेंज के पास ओपन होगा या इस रेंज के आसपास, तब हम बाय और सेल करेंगे, ठीक है। ऊपर के साइड यहाँ पर बाय कर लेंगे, इधर सेल करेंगे। फिर मार्केट इस रेंज तक आने के लिए दिक्कत कर सकता है, 850 के आसपास आने के बाद मार्केट दिक्कत कर सकता है ऊपर जाने के लिए, बट वहाँ पर हमारे को Trade नहीं करना। जब 850 को क्रॉस करेगा तभी हम यहाँ पर ट्रेडिंग करेंगे, ठीक है। और प्रीमियम यहाँ पर घट सकता है और बढ़ भी सकता है क्योंकि एक्सपायरी के पहले दिन है, ठीक है। तो उसके बाद है एक्सपायरी, तो यहाँ पर Trade अवॉइड करें थोड़ा बहुत, 12:30 के बाद, ठीक है। ओवर ट्रेडिंग ना करें। अगर कॉल की बात करें तो कॉल है हमारा 850 का, ठीक है, 850 का, और डाउन साइड के लिए 600 का। तो मार्केट को जहाँ पर भी निकालना है वहाँ पर निकालने दीजिए, मार्केट कैसी मूवमेंट करता है और कहाँ पर ओपन होता है तभी हम वहाँ पर Trade कर सकते हैं, ठीक है।